ना आटा गूंदने का झंझट, ना रोटियाँ बेलने का झंझट। आज मैं आपको aloo Paratha बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। आज हम liquid dough से aloo Paratha बना के तैयार करेंगे और ये पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। इसके साथ में टमाटरों की चटपटी सी chutney बनाएंगे जिसके साथ आप इनको सर्व कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 2 cup गेहूं का आटा लिया है जिसको मैंने छान लिया है। तो इसको हम एक बाउल में डाल देते हैं। इससे आपके 10 से 12 पराठे बनके तैयार हो जाएंगे। इसके साथ में 2 छोटे चम्मच आप इसमें बेसन ऐड कर दीजिए। बेसन नहीं है आप स्किप कर सकते हैं, बट बेसन से पराठों में एक अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में नमक ऐड कीजिए, 1 छोटा चम्मच मैंने देखिए इसमें नमक ऐड कर दिया है। थोड़ा सा आपने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करना है। थोड़े से हम इसमें chilli flakes ऐड करेंगे। chilli flakes ना हो आप इसमें हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। 1 छोटा चम्मच आप इसमें अजवाइन ऐड कीजिए। अजवाइन को आपने क्रश करके डालना है, तब इसका जो फ्लेवर है वो एक्टिवेट होगा यहाँ पे। और इसके साथ में थोड़ी सी मैंने इसमें kasoori methi ऐड की है। kasoori methi को मैंने थोड़ा सा ना क्रश करके ऐड किया है इसमें। 1 छोटा चम्मच आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दीजिए। सारे ingredients को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसके बाद आपको आलू चाहिए होंगे, तो 2 मैंने यहाँ पे बॉयल आलू लिए हैं। जो आलू हैं इनको आपने ना ग्रेट कर लेना है। आप कच्चे आलू का यूज़ भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये देखिए कद्दूकस की मोटे वाली साइड से आप इनको ना ग्रेट कर लीजिए। इसके बाद आपने ग्रेट किए हुए आलू को ना आटे में ऐड कर देना है। अभी आपने इनको मिक्स नहीं करना है। अभी हम इसमें थोड़े से ना मसाले और ऐड करेंगे ताकि पराठे में और अच्छा फ्लेवर आए यहाँ पे। तो चम्मच को यहाँ पे निकाल देते हैं साइड में। इसके बाद आपने 1 छोटा चम्मच इसमें साबुत जीरा ऐड करना है। आप भुना हुआ जीरा पाउडर डालना चाहें वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड कीजिएगा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, इससे कलर अच्छा आएगा। हमारे जो पराठे बन के तैयार होंगे। और अच्छी तरह से अब आलू को ना मिक्स कर लेना है। ज़्यादा आपने मैश नहीं करना है। जो आलू के चंक्स हैं वो थोड़े से रहने चाहिए यहाँ पे। ज़्यादा मैश कर देंगे तो आलू ना पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा यहाँ पे। तो देखिए आलू और आटे को मैंने मिक्स कर लिया। अब आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो पानी आपने कितना डालना है, पहले तो एक बाउल भर के ऐड कर देते हैं। जितना हमने यहाँ पे ना आटा लिया था उतना ही पहले पानी डाल देते हैं और आटे को आपने मिक्स कर लेना है। ज़्यादा पहले पानी डालें ना तो आटे के ना लम्स बन जाते हैं। फिर जिस बाउल या कप से आपने आटा लिया होगा उसी से पानी ऐड करेंगे। तो वैसा ही आप आधा कप इसमें पानी का और ऐड कर दीजिए। तो देखिए आधा बाउल मैंने पानी का इसमें और ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो 1 cup आटे में आपको ना 1.5 cup इसमें पानी का ऐड करना पड़ेगा। आपका जो डो है थोड़ा पतला होना चाहिए। देखिए मैंने इसमें 1.5 बाउल पानी का ऐड किया है और इसको आपने ज़्यादा थिक नहीं रखना है, पराठे ज़्यादा मोटे नहीं बनने चाहिए। तो अब इसको ना 5 मिनट का रेस्ट दीजिए, तब तक chutney बना लेते हैं जल्दी से। chutney बनाने में टाइम नहीं लगता, सिर्फ 5 मिनट बन जाती है। यहाँ पे मैंने देखिए टमाटर लिए हैं, अच्छे पके हुए टमाटर का आपने यूज़ करना है। हाइब्रिड टमाटर मिले ना लंबे वाला, उसका यूज़ कीजिएगा। जो टमाटर है इसकी आइस आपने हटा देनी है, नहीं तो जब हम इसका छिलका निकालते हैं ना वो चिपका रह जाता है। और टमाटर को आप ना वन बाई टू कर दीजिए इस तरह से। वन बाई टू करने के बाद आपने टमाटरों को यहाँ पे ना फ्राई करना है। तो एक कढ़ाई ले लीजिए या कोई भी पैन ले लीजिए, उसमें आपने ना 2 बड़े चम्मच ऑयल का ऐड करने हैं। सरसों के तेल में बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा।
ऑयल को अच्छी तरह से धुआं निकलने तक गर्म कर लीजिए ताकि इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर ख़त्म हो जाए। थोड़ा सा आपने इसको ठंडा करना है। इसके बाद जो आपने टमाटर काट के रखे होंगे ना, सारे के सारे टमाटर देखिए इस तरह से डाल देने हैं। जिस साइड में कट लगाएगा ना, वो साइड आपने नीचे को करनी है और जो छिलके वाली साइड है वो ऊपर को करनी है। ऊपर से कवर कर दीजिए, दो मिनट तक आप इनको पकने दीजिए ऑयल के साथ में ही। ये देखिए टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। पंद्रह से बीस आपने लहसुन की कलियां लेनी है, वो भी डाल देनी है ताकि ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। इनको ना पाँच मिनट तक आपने इसी तरह से पकने देना है। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, टमाटर जो है अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और अच्छी तरह से देखिए गल भी चुके हैं। इसके बाद आपने टमाटरों का जो छिलका है वो निकाल देना है। जब ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं, इनका छिलका आसानी से निकल जाता है। तो छिलके का आपने यूज़ नहीं करना है chutney में। और इन टमाटरों को आपने कढ़ाई में से निकाल लेना है। जो कढ़ाई में ऑयल है उसी तरह से छोड़ दीजिए। जो लहसुन है अगर आपको लगता है थोड़ा कच्चा है तो इसको आप थोड़ा सा ना फ्राई कर लीजिए। यहाँ पे जैसे लहसुन सॉफ्ट हो जाएगा इसके बाद आपने लहसुन को भी निकाल देना है और टमाटरों के साथ में इसको ना मिक्स कर लीजिए। अब आपने इनको बिस्कर की सहायता से ना इस तरह से देखिए मसल लेना है, थोड़ा सा इनको मैश कर लीजिए ताकि इनकी ना प्यूरी जैसे बन जाए। इनको पीसना नहीं है, पीसने से वो टेस्ट नहीं आता है। ये देखिए इस तरह से आप इनको मैश कर लीजिए। थोड़ा सा आपने नमक ऐड करना है, बिल्कुल थोड़ा सा, आधा चम्मच आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कीजिए ताकि कलर अच्छा है, हमारी जो chutney बन के तैयार होगी। थोड़ा सा आप इसमें काला नमक ऐड कीजिए। इसके साथ में थोड़ी सी चीनी ऐड करनी है। आप गुड़ का यूज़ भी कर सकते हैं, चीनी नहीं खाते हैं तो। थोड़ा सा आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड कीजिए। इसके साथ में इसमें थोड़ा सा आपने बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करना है। थोड़ा मैंने इसमें mint powder ऐड किया है, आप फ्रेश मिंट का यूज़ करना चाहें तो चॉप करके फ्रेश मिंट भी डाल सकते हैं। और उसी ऑयल में से थोड़ा सा ऑयल भी ऐड कर देते हैं और थोड़ा सा हम इसमें भुना जीरा पाउडर ऐड करते हैं। तो सारे ingredients को आपने मिक्स कर लेना है। कभी भी कोई भी chutney बनाते हैं, काला नमक, थोड़ी सी चीनी और भुना जीरा पाउडर आपने ज़रूर डालना है, इससे अच्छा टेस्ट आता है। तो ये आपकी चटपटी tamatar ki chutney तैयार हो चुकी है। इसको दो दिन तक आप फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। और दूसरी साइड देखिए जो हमने बैटर बनाया था पराठे बनाने के लिए, वो भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। और इसी तरह से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए आपका जो बैटर बनेगा पराठे बनाने का। इसके बाद आपने एक पैन लेना है या कोई तवा ले लीजिए, इसमें आपने थोड़ा सा पहले बटर लगा लेना है और हल्का सा जैसे आपका ना पैन गर्म हो जाएगा इस तरह से आपने देखिए बैटर डालना है। तो पतले पतले पराठे बनाने हैं, ज़्यादा मोटे पराठे नहीं बनाने हैं, नहीं तो पकने में टाइम ज़्यादा लग जाता है। और इस तरह से देखिए चम्मच की सहायता से बैटर को ना अच्छी तरह से बिखेर दीजिए। एक साइड से लगभग दो मिनट तक आपने इसको ना मीडियम फ्लेम में पकने देना है। जैसे एक साइड से पक जाएगा फिर आप इसको पलटी कर दीजिए, फिर आप दूसरी साइड से इसको पकने दीजिए। जैसे दूसरी साइड में थोड़ा सा कलर आ जाएगा फिर आपने इसके ऊपर ना बटर, घी या ऑयल लगाना है। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा मैं इसमें बटर लगा रहा हूँ। तो अब आपने इसको फिर से पलटी करना है और दूसरी साइड भी आप इसमें ना बटर लगा दीजिए। तो एक परांठे को पकने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा और आपके जो परांठे हैं अच्छे क्रिस्पी भी बनेंगे और अंदर से भी बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। तो अच्छा कलर आने तक आपने परांठे को सेक लेना है।
और एक बार जब आप बैटर तवे के ऊपर डालें, आपका तवा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो केवल बैटर तवे से चिपक जाता है। तो ओके देखिए ऐसा कलर आने तक आप परांठे को सेक लीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.